नमस्ते, जय हिंद। मेरा नाम है raunak और आप देख रहे हैं Screenwala चैनल। अभी अभी हम लोग स्क्रीन से बाहर निकले हैं sam bahadur देखकर, और sam bahadur देखने से पहले कल हमने आपको सालार ट्रेलर का रिव्यू भी दिया था। उस ट्रेलर के नीचे जितेंद्र जी ने कमेंट किया था, नहीं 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 नहीं, नहीं तुषार के पापा वाले जितेंद्र नहीं, Screenwala के दर्शक जितेंद्र। जितेंद्र जी ने कहा कि raunak भाई, sam bahadur में vicky kaushal का काम देखकर आप बोलोगे कि एक ही तो दिल है, कितनी बार जीतोगे विक्की भैया। जितेंद्र जी, बात तो आपने बिल्कुल सही बोली है, लेकिन देखिए एक एक्टर के लिए कोई भी रोल निभाना बहुत बड़ी बात होती है, महीनों की मेहनत होती है, और जब रोल किसी नॉन फिक्शनल कैरेक्टर का हो तो ये मेहनत डबल हो जाती है, क्योंकि उस शख्सियत के बारे में दुनिया को पता है, वो कैसे चलता था, बोलता था, खाता था, ये सबको पहले से पता होता है। उस किरदार को पर्दे पर दिखाने के लिए मेहनत और ज्यादा करनी पड़ती है, और जब वो किरदार फील्ड मार्शल sam manekshaw का हो तो जिम्मेदारी और बढ़ जाती है, अल्ट्रा प्रो मैक्स। लेकिन ये मेहनत, ये जिम्मेदारी, ये बोझ जो विक्की भाई ने उठा लिया है ना, उनके जैसा और कोई नहीं कर सकता। एक्टिंग के 10 में से 10 नंबर उनको, लेकिन फिल्म को कितने मिले और फिल्म मुझे कैसी लगी, आइए इस वीडियो में आपको वही बताऊंगा। पहले फिल्म का थोड़ा सा प्लॉट बता देता हूं। मतलब प्लॉट बताने को कुछ है नहीं, बायोपिक है तो कोई स्पॉइलर तो आपको मिलेगा नहीं। इंडिया के greatest ever soldier field marshal sam manekshaw की कहानी है ये। एक ऐसी कहानी जिसको देखकर हर भारतीय का सीना गर्व से चौड़ा हो जाए। कहानी भारत की आजादी से पहले शुरू होती है, जहां पर sam manekshaw British Indian army का हिस्सा है और विश्व युद्ध में लड़ते हैं। जब भारत को आजादी मिल जाती है तो वो मोहम्मद अली जिन्ना का पाकिस्तान आर्मी ज्वाइन करने का ऑफर ठुकराकर इंडिया में रहते हैं और फिर पाकिस्तान को इन नानी याद दिला देते हैं, चाहे कश्मीर को भारत का हिस्सा बनाना हो या फिर पाकिस्तानी आर्मी को श्रीनगर में घुसने से रोकना हो। फिल्म में बखूबी दिखाया गया कि आजादी के फौरन बाद sam manekshaw का रोल कितना इंपॉर्टेंट है। इसके बाद उन्नीस सौ बासठ में इंडिया का चीन से युद्ध और फिर 1971 का ईस्ट पाकिस्तान यानी बांग्लादेश का फ्रीडम मूवमेंट, ये सारी चीजें बहुत अच्छे से दिखाई गई हैं फिल्म में। सैम पंडित जवाहरलाल नेहरू और इंदिरा गांधी जी के कितने फेवरेट थे ये भी अच्छे से दिखाया गया है। और डायरेक्टर मेघना गुलजार ये बात दिखाने में सफल हो गई है कि अगर sam manekshaw न होते तो हम इतिहास को उस तरह से न जानते जैसे आज जान रहे हैं। फिल्म उनके रिटायरमेंट के बाद खत्म हो जाती है। फिल्म में यह भी दिखाया गया कि आखिर sam manekshaw sam bahadur कैसे बनते हैं और बहुत खूबसूरत तरीके से दिखाया गया है। मेरे हिसाब से फिल्म का सबसे बेहतरीन सीन बहुत खूबसूरती से वो लिखा गया है और विक्की और जिस सिपाही के बीच वो सीन हुआ है वो आपके चेहरे पर भी स्माइल ले आएगा। लेकिन दिक्कत यह है कि इस तरह के सीन फिल्म में बहुत कम है। ऐसा लगता है एक चेकलिस्ट है sam manekshaw के करियर में जो इवेंट आए हैं जो डायरेक्टर मेघना गुलजार ने बस टिक मार्क किए हैं। फिल्म आगे बढ़ती है और ऑडियंस मेजॉरिटी फिल्म के साथ इमोशनली जुड़ भी नहीं पाती। लेकिन sam bahadur vicky kaushal एक नंबर, उनके बोलने चलने को देखकर आपको लग जाएगा कि विक्की ने sam manekshaw के जीवन को घोंट कर पिया है। फिल्म में आपको जितने भी फौजी दिखाए गए हैं वो सब असली हैं। हर रेजिमेंट के असली सिपाही ने फिल्म में एक्टिंग करी है। फिल्म में अगर कोई फौजी नहीं है तो वो है vicky kaushal। लेकिन vicky kaushal को देखकर लगेगा ही नहीं कि वो फौजी नहीं है और फौजियों को देखकर लगेगा ही नहीं कि वो एक्टर नहीं है। सानिया मल्होत्रा ने फिल्म में vicky kaushal की वाइफ और फातिमा सना शेख ने इंदिरा गांधी का किरदार किया है और अच्छा निभाया है। अगर आपने sam bahadur देख ली है तो आपको फिल्म कैसी लगी कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई हो तो अपने दोस्तों के साथ भी इसे जरूर शेयर करिएगा। विक्की भाई के लिए कमेंट सेक्शन में जरूर कुछ लिखिएगा। क्या लगता है उन्होंने अवार्ड विनिंग परफॉर्मेंस दी है या नहीं दी है, अपनी पूरी जान लगा दी नहीं लगा दी है। बाकी हम आपसे मिलेंगे कल। रणबीर कपूर के एनिमल ने बॉक्स ऑफिस पर क्या आग लगाई है उसकी रिपोर्ट आपको जरूर बताएंगे। बाकी vicky kaushal का ये किरदार या रणबीर कपूर का वो किरदार जो उन्होंने एनिमल में प्ले किया है, क्या लगता है सबसे स्ट्रॉन्ग कौन सा है? कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर करिएगा। चैनल बोले तो Screenwala को सब्सक्राइब करके जाइएगा। फेसबुक पे देख रहे हैं तो हमारे पेज को जरूर लाइक करिएगा। See you tomorrow, thank you for watching, जय हिंद।